नमस्कार दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि हमारी कुंडली हमारे ग्रहों की दशा को अच्छे से दशाती है और अगर हमारी कुंडली में किसी ग्रह की दशा कमजोर होती है तो उसकी वज़ा से आपकी लाइफ पर बहुत बुरा असर पड़ता है जिसकी वज़ा से आपके पर्मोशन तक दुख जाते हैं या फिर आपके खाम में बाधा आती रहती है आपका जीवन अच्छे से नहीं चल पाता है सुचार रूप से ना चलने की वज़ा से आप हमेशा टैंशन में रहती हैं और वह टैंशन आप पर हावी हो जाती है यदि ऐसा ही कुछ होता है आपके लाइफ में तो जरूरी है उस लाइफ को समझने के लिए अपनी कुंडली को जरूर दिखाए यदि आपके कुड़ली में चंद्रमा ग्रह है और चंद्रमा ग्रह आपका कमजोर है तो वहे आपकी लाइप पे बहुत बुरा आसर डाल सकता है उसे ठीक करने के विए कुछ चीज़े यदि आप दान करते हैं तो वहे सबसे अच्छी मानी जाती है वैसे चंद्र के रुप के अनुसार ही आपको तान भी वैसी ही चीज़े करने चाहिए जैसे किस सफेद चीज़े जैसे चावल चीनी या फिर सफेद बरतन चादी के बरतन जो होते हैं वहे आपको दान करने चाहिए ऐसे दान करने से आपके चंद्र काफी हद तक मजबूत होगा और आपके काम में आने वारी रुकावटी काफी हद तक दूर हो जाएंगी यदि आप ये चीजे दान करते हैं तो वह आपके चंद्रमा की गिरह की इस्तिती काफी हद तक ठीक करती है लेकिन यह चीचीब दान करने के लिए आप संधिया समय ही चुने यदि आप संधिया के समय मुश्री या फिर सफीज चीजे जो भी होती है वह यदि आप दान करते हैं तो आपका चंद्रमा गिरे काफी हर तक मजबूत होता है और आपके फर्मोशन हो या फिर आपका केरियर काफी हर तक आपके उस केरियर में बदद भी करता है यदि आपके गिर्वों की इस्तिती अच्छी होती है और मजबूत होती है तो वह आपकी जीवन को अच्छा बना देती है और आपके जीवन को अच्छा बनागे आपके जीवन में हर तरक्य को आपको पाने में हमेशा साप देती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका भाग्य उजवल रहे तो आप इन चीजों को जरूर देखें। अपनी कुंडली में ग्रहों की दशाव को देखका इन चीजों का तान सरूर करें। मेरी इस वीडियो को लाइक शियर और सब्सक्राइब करना ना बुलें।